पूरू संसट डॉक्टर सुधायादव को भाजपा संसदिय बोर्ड एउं केंद्रिय चुनाव समिति का सदस से बनाए जाने के बाद दक्षन हरियाना खासकर रिवाडी की राजनिती में गर्माहट तेकने को मिल रही है और यह इसी का नतीजा कहें कि यह बड़ी जिम्मेदारी मिलने के बाद आज पहली बार रिवाडी पहुंची डॉक्टर सुधायादव का ने केवल भाजपा जिला करेले में पार्टी करेकरताओं ने गरम जोशी से ढोल नगाड़ों फूल मालाओं के साथ जोरदार स्वाग किये गए जगे जगे भारी संख्या में उम्रे पार्टी करेकरताओं वे आमजन के सेलाब को देख डॉक्टर सुधायादव भी ने केवल गदगद नजर आई बलकि अपने आपको यह कहने से नहीं रोक पाई कि भाजपा करेकरता सदयव उत्साहित रहता है वही इतना भा को मजबूत करना उनकी पहली प्रात्मिकता है कॉंग्रेस की हला बोल रैली को लेकर पूछे गए सवाल के जवाब में डॉक्टर सुधायादव ने कहा कि एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी बिखर रही है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस भारत को जोडने की बात करती है और कॉ आको बैंक के चेर्मेन डॉक्टर अरविन्द यादव, पूरु मंत्री बिक्रम ठेकेदार, प्रदेश संयोजक 37 खोला, वीरकुमार यादव, बाल कल्यान परिशद हर्याणा की उपात द्यक्षा, पारिशा शर्मा सहित बारी संक्या में पार्टी कारेकरता मोजूद रहे रेवाडी से न्यूजवाइस के लिए संजे कोशिक के साथ आजे सागर अत्री की रिपोर्ट कारेकरता में आपके नियुक्ति के बाद लगाता है, उत्सा देखता जा रहा है, किस तरह से देखते हैं इसको, किस तरह से बार्टी में आज आर्याना की राज में किस तरह से पुपाऊ रहता है और पिछले साथ आठ वर्षों के अंदर यदि आप देखेगे, तो संगठन का काम भी नीचे तक बहुत बढ़ा है, और सरकार के कामों को लेकर के भी कारेकरता नितत, अनेक कारेकरब करता रहता है, और आज जो कारेकरताओं ने सम्मान दिया है, उसके लिए मैं आपादी देखे कॉंग्रेस एक भारत जोड़ो अभियान भी चला रही है, अपनी पार्टी भी खर रही है, भारत को जोड़ने की बात कर रही है, ऐसे समय में वो रेलिया कर रही है, जिस समय उनका जनाधार पूरे तरीके से खसक चुका है, और मुझे नहीं लगता कि कॉंग्रेस क पास में आज कुछ बचा है, तीन वर्ष जो कोरोना काल के निकले हैं, और जिस तरीके का मैनेजमेंट इस कोरोना में देश की सरकार ने किया है, हमारे विज्ञानिकों ने जिस तरता के साथ में काम किया है, और देश को जिस तरीके से सुरक्षित बाहर निकाला है, उसके एप्रिशेशन की रैली करना भी बनता है, हमेशा विरोध के लिए विरोध करना आवश्यक नहीं है, क्योंकि जब समय कभी सोचा नहीं था तो मुझे चुनाव लड़वाय गया था, और जब कभी सोचा था तो नहीं भी लड़वाय गया, तो दोनों परिस्तितियों में मैं ना बहुत उत्साहित हुई थी और ना बहुत निराश हुई, तो आज तो मैं इस विश्य में नहीं सुचती हूँ, क्योंकि आज मुझे बड़ी जिम्मेवारी दिये, तो पहला मेरा काम यह है कि मैं संगठन के काम को जो मुझे दिया गया है, उसे और नीचे तक गहराई स जारी हूँ, पहली बाद तो मेरे पास यह सूचना आपसे बल रही है, मैं तो रास्ते में अनेख जिगे के उपर स्वागत के कारेकरम थे, अब किसने कहां पर कारेकरम रखा है, इसकी सूचना नहीं है, और मैं अभी गुड़गाओं से आई हूँ, तो लेवारी बॉर्ड के उपर कापडवास गाओं के सामने बहुत लोग खड़े थे, वहाँ पे कापडवास जी भी अभी नंदर करने आए थे, जबकि मेरी जानकारी में नहीं था, तो मैं इस रूप में नहीं देख रही, वो भी इस रूप में देख रहे हैं, कि मैं इलाके के अंदर एक भारतिय जन्ता पार्टी चुनाओ की तैयारी सतत करती रहती है, हम अपना वोट बैंक और कैसे बढ़ाएं, जहां पर हम कमजोर हैं, उसको हम मजबूत कैसे करें, लोग और अधिक हमारे साथ में कैसे जुटें, इस रन्निती के उपर चर्चा होती है, और राज़्टी नहीं करती, सामाजिक कार्रों में बढ़ चल करके इस्सा लेती है, तो उन सब कामों की समिक्षा हो सके, और हम लोगों के बीच में जाकर के अधिक से अधिक पार्टी की नीतियों के बारे में बता सके, इसके निवित वो बैठेती हैं। वहाँ पर 24-24 गंटे तक नोट नहीं किने जा रहे हैं मशीनों से, तो कोई ने कोई inputs and informations रहती हैं, तभी वो काम करती है, या तो वो ये कहें कि वेई fake निकला, तो तो बात है fake तो निकल नहीं रहा, सची निकल रहा है।